उत्तर प्रदेश में बिधानसवा चुनाओं को देखते हुए मंत्री मंडल बिस्तार को लेकर पिछले काफी समय से कयास लगाये जा रहे थे सूत्रों के अनुसवार जल्द ही यूपी में मंत्री मंडल बिस्तार किया जाएगा जानकाई के अनुस्वार जितिन प्रशाद और संजर निशाद के नाम मुहर लग चुकी है उत्रप्रदेश में अगामी विधान सवा चुनाओं को देखते हुए जल्द मंत्री मंडल बिस्तार होने वाला है इसके लिए कई बार चर्चाएं पहले भी तेज हुई है सुत्रों के अनुस्वार पिछले दिनों केंद्रिय ग्रह मंत्री अमिद शाह के घर पर हुई मिटिंग के बाद मंत्री मंडल बिस्तार का रास्ता साफ हो गया है सुत्रों के अनुस्वार जितिन प्रशाद और संजर निशाद के नाम पर मुहर लग चुकी है यानि इन दोनों का मंत्री बनना तय है कई मंत्री यूपी से ही तालुक रखते हैं देश की स्यासत में ये भी कहा जाता है कि दिल्ली का रास्ता लखनव से होकर गुजरता है गुत्र प्रदेश में विधान सवाद चुनाओं कुछ महीने बाद ही होने वाले हैं इसलिए इस मंत्री मंदल बिस्तार का सीधा असर चुनाओं पे परेगा इस मंत्री मंदल बिस्तार में जातिय समीकरन का पूरा ध्यान रखा जाएगा सुत्रों से मिली जानकारी के अनुस्वार पहले लखनव में सरकार और संगठन की बैठक होगी इसमें संभावित मंत्रियों की सुची को अंतिम रूप दिया जाएगा इसके बाद किंद्रिय नेत्रित्तु की समत्य ली जाएगी और अंतिम रूप लगने के साथ ही मंत्री मंडल विस्तार किया जा सकता है उत्रपरदे सरकार की मंत्री मंडल में 23 कैविनेट मंत्री, 9 राज्य मंत्री स्वतंत प्रभार, जबकि 21 राज मंत्री है इस तरह से योगी सरकार कुल मंत्रीों की संख्या तिरपन है, जबकि 6 मंत्री यूपी में हो सकते हैं, इस तरह से 5-7 मंत्री बनाए जा सकते हैं ऐसे में योगी सरकार अगर कैविनेट से किसी भी मंत्री को नहीं हटाती है, तो भी 6 नए मंत्री बनाए जा सकते हैं इसमें ओबिस ये ब्रामान के साथी अन्य जातियों को साधने की कोशिस हो सकती है सरकार के 19 मार्ट 2017 को गठन के बाद योगी सरकार ने 22 अगस 2019 को मंत्री मंडल बिस्तार किया था उस दौरान उनके मंत्री मंडल में 56 सदस्य थे कोरोना के चलते तीन मंत्रियों का निधन हो चुका है हाली में राज्य मंत्री विजय कुमार कश्यप की मौत हो गई थी जबकि कोरोना की पहली लहर में मंत्री चेतन चौहान और मंत्री कमल रानी वरून का निधन हो गया था पहले मंत्य मंटल बिस्तार में छे सोतंत प्रभार मंत्यों को कैबिनेट की सफ़त दिलाई गई थी इसमें तीन नए चेहरे भी थे ब्यूरो रिपोर्ट पब्लिक नियूज